जब आप कहते हैं कि आपको और आपके शरीर को एक साथ चलना होगा तो ये मुझे समझ में आता है लेकिन मन कहीं और ही चला जाता है ये हर समय आपके साथ नहीं चलता आप यहां बैटे हैं पर मन कहीं और ही हो सकता है तो कभी ये अलग हो सकता है कभी आपके साथ हो सकता है तो ये मेरा पहला सवाल है और इसके बाद आईए एक एक करके देखते हैं ठीक है अब आपका मन भी कही नहीं जाता है ये यहीं है पर किसी चीज के बारे में सोच रहा है क्या ये कहीं जाता है आपका मन कहीं नहीं जाता ये यहीं है और किसी दूसरी चीज के बारे में सोच रहा है पर फिर भी ये यहीं है, है न? ना तो आपका शरीर कहीं जाता है नहीं आपका मन कहीं जाता है और नहीं आप कहीं जाते हैं वे हमेशा मिलकर एक संपून एकाई बनाते हैं अगर आप कोई चीज करना चाहते हैं, तो आपको कुछ ऐसा करना होगा, जो उन सभी के लिए काम करें. आप इन्हें अलग-अलग नहीं समाल सकते हैं, इसे अलग से, उसे अलग से. वे हमेशा एक साथ होते हैं, है न? आपका मन कहीं नहीं जाता है. क्या आपने इसे खो दिया है? बात बस इतनी है, कि आप अपने मन की कलपनाओं से धोखा खा रहे हैं. ये यहीं बैठा है, और कुछ कलपना कर रहा है. ये कहीं नहीं जा रहा है. लेकिन आपकी पहचान इतनी गहरी है, और आप इतने खोए हुए हैं, कि आप सोचते हैं कि मन कहीं जा रहा है, मन कहीं सफर नहीं करता, ये बिलकुल यहीं पर है, है ना? आपको ये समझने की जरूरत है. आपके मन में बेकाबू और अंतहीन विचार इसलिए चल रहे हैं, क्योंकि आपने उन चीजों की रूप में अपनी पहचान बना रखी है, जो आप नहीं हैं. जिस पल आप खुद की पहचान किसी ऐसी चीज के रूप में बना लेते हैं, जो आप नहीं हैं, तब मन बिना रुके चलने लगता है. आपने अपनी पहचान कई चीजों से जोड़ी हुई है और आप अपने मन को रोकने की कोशिश कर रहे हैं मैं आपको बता रहा हूँ अगर आप लाखों साल तक कोशिश कर लें तो भी ऐसा नहीं होने वाला ये नहीं हो सकता अगर आप अपनी गलत पहचानों को मिटा देते हैं तब आप इसी पल देखेंगे कि आपका मन एक दरपन की तरह होगा ये कुछ नहीं कहेगा, बस हर चीज को परावर्तित करेगा मन को ऐसे ही होना चाहिए आपका मन एक ऐसा साधन है जो तभी सबसे अच्छा काम करता है जब इसमें सपश्टता हो, है न? ऐसा ही है न? आपका मन यहां हर तरह की काल्पनिक चीजों के बारे में सोचने के लिए नहीं है वो जीवन में एक भटकाव है आपका मन आपको जीवन में इस पश्टता और गहराई देने के लिए है लेकिन अभी आपका मन बस उल्जन का एक भारी पुलिंदा है सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने कई ऐसी चीजों के रूप में अपनी पहचान बना ली है जो आप नहीं है और अब आप इसे रोकने की कोशिश कर रहे हैं इसे रोक कर रखने का कोई तरीका नहीं है आपने बहुत बुरा खाना खाया और अब आपके पेट में गैस बन गई आप उसे रोक नहीं सकते आपने खराब खाना खाया है नतीज़ा आ गया है आप भगवान के बारे में सोचिए भगवान खुद आपको कई जगाओं पर ले जाएंगे अब आप यहां बैठें और ध्यान करने की कोशिश कर रहे हैं पर आप सोच रहे हैं कि अपने बार या रेस्टरांट या दोस्त या सिनमा यह किसी और चीज़ के बारे में अब लोगों ने आप से कहा भगवान के बारे में सोचो सब ठीक हो जाएगा अगर आप राम या कृष्ण के बारे में सोचते हैं तो आप पाएंगे आप राम के साथ सिनमा जाएंगे मन की प्रकृती ही ऐसी है राम खुद आपको बार में ले जाएंगे राम खुद आपको रेस्टरांट ले जाएंगे आप इसे रोक नहीं सकते क्योंकि आपने खुद उन चीज़ों के रूप में अपनी पहचान बना रखी है जो आप नहीं है कोई तरीका नहीं है इसे रोकने का तो यहां जो किया जा रहा है वो आपके मन को काबू में करने के लिए नहीं है ये उस बारे में जागरुपता लाने के लिए है कि आप क्या नहीं है अभी सबसे पहले आपकी सबसे बुन्यादी पहचान आपका शरीर है आपने पहचान बना रखी है अपने शरीर, अपने कपड़े, अपने हैरस्टाइल और अपनी दाढ़ी के रूप में भी, है न? बहुत गहरी पहचाने है, है न? आपकी पत्नी, आपके बच्चे, आपका परिवार, आपकी शिक्षा, आपका धर्म, अनगिनाता धरों पर पहचाने इन सभी पहचानों के साथ, आप एक शान्त मन चाहते हैं ऐसी कोई चीज नहीं होती यही कारण है कि हमने आपको शून निनाम की एक आसान विधी दी है जिसमें आप मन से थोड़ी दूरी पैदा करते हैं एक बार जब दूरी बन जाती है, तो अगर यह बखबख करने वाला मन भी हो, तो भी फर्क नहीं पड़ेगा आप मन से अलग रहेंगे एक बार जब आप मन से अलग हो जाते हैं, तो आप सारी पहचानों से भी अलग हो जाते हैं क्योंकि मन ही पैचान पैदा करता है तो हर तरह की चीजें मत सोचे बस इस विधी को काम में लीजे तब चीजें होंगी वो चीजें होंगी जिनकी आपने कल्पना भी नहीं की थी करते हैं